स्टूडेंट, यदि आप चाहते हैं कि letter writing में फुल स्कोर किया जाए तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ही ज़्यादा काम की है। जी स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी ट्रिक के बारे में जिससे कि आप किसी भी लेटर में फुल स्कोर कर पाएंगे। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, किसी भी लेटर में आप फुल स्कोर कर पाएंगे। मैं आपको सिखाऊंगा, सब सिखाऊंगा भाई, बस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, वीडियो को छोड़कर बिल्कुल भी नहीं जाइएगा, क्योंकि बिना मेहनत करे आपको नंबर दिलवाने की गारंटी मेरी है। बस इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, मेरा नाम है मुजीब और एक बार फिर से आपका हमारे channel Treasure of Knowledge पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए जानते हैं letter writing के बारे में। देखिए बच्चों, letter writing के लिए सबसे पहली और सबसे ज़रूरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है किसी भी लेटर को राइट करने का फॉर्मेट। जी हाँ स्टूडेंट्स, कि अगर आप उस लेटर को फॉर्मेट के अकॉर्डिंग सेट करते हैं तो आपको एग्ज़ाम में फुल स्कोर मिलेगा। अब एग्ज़ाम में फुल स्कोर लाने के लिए फॉर्मेट को कैसे लिखना है चलिए वो भी जानते हैं। लेकिन इससे पहले हम डिस्कस करते हैं कि ये जो हमारे लेटर हैं टू टाइप्स के होते हैं। आप ये बात को ऑलरेडी जानते हैं कि लेटर हमारे टू टाइप्स के होते हैं, formal letter और इनफॉर्मल लेटर। लेकिन आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे formal letter के बारे में, इसके फॉर्मेट के बारे में, इसकी मार्किंग स्कीम के बारे में, और मैं आपको इसका तरीका भी सिखाऊंगा, आपको प्रैक्टिकली सिखाऊंगा भाई, सब बताऊंगा, सब बताऊंगा कि किस तरीके से लेटर लिखा जाता है, वो भी आप इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए, जो हमारे formal letter होते हैं वो हमारे ऑफिशियल लेटर कहलाते हैं, ये हमारे प्रोफेशनल होते हैं। जी हाँ, पूरी तरह से formal letter हमारे प्रोफेशनल लेटर होते हैं, ये बिजनेस पर्पस से लिखे जाते हैं या किसी स्कूल में, किसी संस्था में, किसी इंस्टीट्यूट में जो लेटर्स राइट किए जाते हैं वही हमारे formal letter होते हैं। जी हाँ, हमारी जो एप्लीकेशंस होती हैं, जो एप्लीकेशन आप अपने स्कूल के प्रिंसिपल को या आप हेडमास्टर को या अपनी क्लास टीचर को राइट करते हैं, ये भी जो हमारे लेटर्स हैं ये हमारे formal letter की कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा हमारे जो कंप्लेंट लेटर होते हैं वो भी हमारे formal letter कहलाते हैं। ठीक है, ये तो हमने थोड़ा सा जाना कि formal letter एक्चुअल में होते क्या हैं, लेकिन अब जानते हैं कि formal letter को लिखा कैसे जाता है, how to write formal letter. तो चलिए जानते हैं सबसे पहले इसके फॉर्मेट के बारे में। Format for formal letter, formal letter को लिखने का फॉर्मेट और इसकी मार्किंग स्कीम को भी साथ में देखेंगे। तो बच्चों देखिए, आपको करना है क्या, स्टार्टिंग में आपको राइट करना है एड्रेस ऑफ सेंडर, यानी कि सेंडर्स एड्रेस, भेजने वाले का पता। जो लेटर राइट कर रहा है वही हमारा सेंडर होता है। तो स्टार्टिंग में आपको सेंडर्स एड्रेस राइट कर देना है, वो भी आपको लेफ्ट साइड। जी हाँ, लेफ्ट साइड, बिल्कुल सही आपने सुना। इस बार आपको जो कुछ राइट करना है वो सब हमारा लेफ्ट से स्टार्ट होता है। तो आपका जो भी लेटर होगा उसको आपको लेफ्ट में ही लिखना है और टॉप से आपको एड्रेस स्टार्ट करना है।
तो कहने का मतलब ये है कि स्टार्टिंग में आपको एड्रेस ऑफ सेंडर राइट कर देना है, भेजने वाले का पता। अब भाई ये कहाँ मिलेगा? ये आपको क्वेश्चन में मिलेगा, आपको कहीं भटकना नहीं है, आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सेंडर्स एड्रेस आपको एग्जाम के क्वेश्चन में ही मिलेगा, जो आपका क्वेश्चन पेपर आएगा उसी में आपको सेंडर एड्रेस मिलेगा, वो भी दिखाऊंगा, अभी प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊंगा, बस इसको समझ लीजिए। तो पहला आपको एड्रेस ऑफ सेंडर राइट करना है। अब देखिए सेंडर एड्रेस राइट करने के लिए जो हमारा हाउस नंबर होता है या ब्लॉक होता है, ठीक है, हाउस आता है, ब्लॉक आता है, इसके अलावा हमारी जो कॉलोनी होती है, कॉलोनी का नेम, और देन आपकी जो सिटी है या टाउन, ओके, सिटी, टाउन और पिन नंबर, ये हमें राइट करना होता है, ठीक है। तो आपका हाउस नंबर या फिर ब्लॉक है या सेक्टर या जोन में भी आता है, और आपको इसके बाद कॉलोनी का नेम या आपकी सिटी है या आप टाउन से बिलोंग करते हैं, टाउन और पिन नंबर, ये चीज़ आपको क्वेश्चन में मिलेंगी। ये हमारा सेंडर एड्रेस होता है, ये क्वेश्चन में मिलेगा, इसको आपको राइट करना है। प्रैक्टिकली थोड़ी देर में हम देखेंगे कैसा है। देन आपको राइट करना है डेट। अब डेट कौन सी राइट करना है, जिस डेट में आप एग्जाम दे रहे होते हैं वही डेट आपको राइट करना है। लेकिन याद रखिएगा सेंडर एड्रेस को राइट करने के बाद आपको एक लाइन ड्रॉप करना है, उसके बाद आपको डेट लिखना है। अब जान लेते हैं कि डेट लिखने का फॉर्मेट क्या है। जी हाँ, इसका भी फॉर्मेट है, इसका भी फॉर्मेट है। आपके डेट का भी कोई फॉर्मेट होता है? जी हाँ, डेट का भी फॉर्मेट होता है, डेट भी लिखने का कोई तरीका होता है जो मैं आपको बताऊँ। फॉर एग्जाम्पल आज की जो डेट है, जैसे कि आज है हमारी फोर सितंबर और 2022, तो आपको करना क्या है, जैसे कि आपको यहाँ पर राइट करना होगा फोर, देन राइट कीजिए सितंबर में डबल से आपको राइट करके बता देता हूँ अच्छे से। ये सी के ये हमारा फोर है, देन मंथ को राइट कीजिए S E P T M B E R September और 2022, ठीक है, फॉर सितंबर। इसके बाद आप कॉमा लगा दीजिएगा, सितंबर के बाद आप कॉमा लगा सकते हैं। फॉर सितंबर 2022, यहाँ आपको इस तरह से डेट आपको राइट करना है जिस भी डेट में आपका एग्जाम है। लेकिन अगर आप कहें कि सर क्या हम ऐसे भी राइट कर सकते हैं four zero nine two thousand twenty two, तो मेरा आंसर होगा रॉन्ग, गलत, बिल्कुल नहीं। आपको ऐसे डिजिट में, नंबर में आपको मंथ का नेम नहीं लिखना है, मंथ नहीं लिखना है, आपको यहाँ पर मंथ को स्पेलिंग में राइट करना है, ठीक है। तो ये आपका है, या फिर आप इसको यू भी राइट कर सकते हैं, जैसे स्टार्टिंग में आप सितंबर राइट कर दीजिएगा। चलिए स्टार्टिंग से देखते हैं, जैसे कि आप S E P T M B E R September for, अब देन कॉमा लगाइए, इसके बाद 2022, मंथ को पहले लिखिए या बाद में लिखिए, लेकिन मंथ को आपको स्पेलिंग में ही राइट करना है, ठीक है, ये तरीका है। चलिए भाई, आप तो जान गए डेट के बारे में। इसके बाद आपको एक लाइन और ड्रॉप करना है, देन आपको राइट करना है एड्रेस ऑफ रिसीवर, यानी कि पाने वाले का पता, किसके पास लेटर पहुंचेगा, रिसीवर एड्रेस आपको राइट करना है। रिसीवर एड्रेस भी आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा, वो आपको राइट करना है, ठीक है।
इसके बाद आपको सब्जेक्ट देन सैल्यूटेशन, सब्जेक्ट आएगा और सब्जेक्ट के बाद आपको सैल्यूटेशन। सब्जेक्ट तो आपको पता ही है, चार पाँच वर्ड का सब्जेक्ट होना चाहिए, ज़्यादा बड़ा सब्जेक्ट नहीं होना चाहिए। ये भी क्वेश्चन में मिलेगा। जी हाँ स्टूडेंट, सब्जेक्ट भी आपको टाइटल आपको बताया जाएगा कि एप्लीकेशन को राइट करने का पर्पज़ क्या है, यानी कि formal letter को राइट करने का पर्पज़ क्या है, लेटर आपको क्यों राइट करना है, वो आपका सब्जेक्ट होगा, उसको आपको यहाँ पर राइट कर देना है। ठीक है, इसके बाद आपको राइट करना है सैल्यूटेशन। अब सैल्यूटेशन क्या होता है भाई, अभिवादन, जो हम कहते हैं ना डियर सर, तो डियर सर और देन कॉमा लगाना है, या रिस्पेक्टेड सर। अब डियर वर्ड का यूज़ कर सकते हैं, फॉर्मल में डियर का यूज़ होने लगा है आजकल, अब डियर सर यूज़ कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर सैल्यूटेशन में राइट कर दीजिएगा डियर सर या रेस्पेक्टेड सर या मैडम। ठीक है, ये हमारा सैल्यूटेशन होता है। इसके आपको मिलेंगे एक मार्क, वन मार्क, एक नंबर आपको मिलेगा। और ये आपको कहाँ से लाना है, ये सब कुछ आपको क्वेश्चन में मिलेगा। सेंडर एड्रेस आपको क्वेश्चन में मिलेगा, डेट आपको एग्जाम डेट आपको राइट कर देना है, रिसीवर एड्रेस आपको क्वेश्चन में मिलेगा, सब्जेक्ट आपको क्वेश्चन में मिलेगा, सैल्यूटेशन आपको यहाँ पर डियर सर या रिस्पेक्टेड सर आपको राइट कर देना है। इन सब का आपको एक नंबर मिलेगा, क्योंकि आपका जो लेटर आएगा ये फोर मार्क्स का आएगा, चार नंबर का आपका लेटर आता है। जी हाँ, आप एमपी बोर्ड, सीबीएसई, किसी भी स्टेट बोर्ड या सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट हो, आप सबको पता होना चाहिए कि आपका जो लेटर आता है वो चार नंबर में आता है। तो आपका जो मार्किंग स्कीम है, एक नंबर आपको इसका मिलेगा। देन आपको राइट करना है body of letter content as per the question. Question के अकॉर्डिंग आपको मेन कंटेंट का यूज़ करना है, इसके आपको दो नंबर मिलेंगे। जी हाँ भाई, कंटेंट भी आपको क्वेश्चन में देखकर आपको उठा लेना है। जैसे कि आप कंप्लेंट करना चाहते हैं पोस्टमैन की, तो आप राइट कर सकते हैं I would like to draw your kind attention to the postman of my area. तो इस तरह से आप राइट कर सकते हैं the postman of my area is very careless, he is irregular, he doesn't come regularly on time. तो ये हमारी थोड़ी सी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको प्रोवाइड करना है। ठीक है, तो ये आपका कंटेंट हो जाएगा, ये आपको दो नंबर मिलवाए दिलवाएगा। ठीक है, इसके बाद आपको नीचे आ जाना है और नीचे आपको कम्प्लीमेंट्री क्लोज करना है, मतलब कि आपको राइट कर देना है। जैसे कि आपको राइट करना है योर्स सिंसियरली, तो आप यहाँ पे यूज़ कीजिएगा S I N C E R E L Y sincerely, comma लगाइए। देन आपको इसके नीचे अपना फुल नेम राइट कर देना है। Formal letter में फुल नेम आपको राइट करना है, मतलब कि सेंडर्स नेम, और ये भी आपको क्वेश्चन में मिलेगा। ठीक है, थैंकिंग यू लिखना, इसके बाद आपको योर सिंसियरली, देन आपको सेंडर्स का नेम आपको राइट कर देना है। ठीक है, इसके आपको मिलेंगे वन मार्क, एक नंबर आपको ये मिलेगा। तो एक नंबर आपको ये फ्री का मिल गया है गिफ्ट का, और एक नंबर ये मिल गया, दो नंबर ये मिल गए, और दो नंबर आपको थोड़ा सा मैटर राइट करने के मिलेंगे, तो चार नंबर का हमारा लेटर हो जाएगा। ठीक है ना स्टूडेंट्स, क्लियर है? चलिए अब प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि किस तरह से लेटर लिखा, लिखा जाता है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग।
तो सबसे पहले समझ लेते हैं क्वेश्चन। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन। यहाँ पर कह रहे हैं यू आर अरबाज अंसारी। तो देखिए मैं आपको थोड़ा सा जूम करके बता देता हूँ। ये रहा नेम अरबाज अंसारी। किसका नेम है भाई? अरबाज अंसारी जो नेम दिया गया है ये हमारा सेंडर्स नेम है, सेंडर्स नेम, ठीक है। तो हमें सेंडर्स एट नेम मिल गया अरबाज अंसारी या फिर नसरीन अंसारी। अब देखिए अगर आप मेल हैं तो आपको मान लेना है, सपोज़ आप अर-, अरबाज अंसारी, और अगर आप फीमेल हैं तो आपको मान लेना है कि आप नसरीन अंसारी हैं, राइट, ठीक है। तो आप फीमेल हैं तो आप नसरीन अंसारी, और अगर आप मेल हैं तो अरबाज अंसारी, ये बात आप मान लेंगे, जैसे आप मैथ में मान लेते हैं सपोज, तो सपोज मान लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको जो एड्रेस दिया जा रहा है, एड्रेस है आपका three one nine, three hundred nineteen Shanti Marg, Shanti Marg, Napier town, Jabalpur, और ये पिन नंबर है। ये पूरा हमारा सेंडर एड्रेस हो गया है। तो सेंडर नेम हमें मिल गया और सेंडर एड्रेस हमें मिल गया, दो चीज़ें हमें मिल गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, write a letter to the editor. तो किसको राइट करना है? एडिटर को राइट करना है। क्यों राइट करना है और किसको राइट करना है ये भी हमें क्वेश्चन में मिलेगा। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि एडिटर को राइट कीजिए, ठीक है। और एडिटर का जो एड्रेस है, मतलब कि रिसीवर एड्रेस जो है वो है हमारा the Pioneer MP Nagar zone first Bhopal, और इसका ये पिन नंबर, ये हमारा रिसीवर एड्रेस हो गया, ठीक है। और यहाँ पर ये जो था इसका डेजिग्नेशन हो गया एडिटर, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए टॉपिक क्या है, advising people to realise the hazards of using polythene bags and recommending the use of paper, cloth and jute instead. तो यहाँ पर जो लेटर राइट करना है इसका पर्पज़ ये है, जो पॉलीथीन बैग्स का लोग यूज़ करते हैं तो उसका यूज़ ना करते हुए लोगों को सजेस्ट करना है कि वो paper bag, cloth and jute bag का यूज़ करें इंस्टीड ऑफ पॉलीथीन, ओके। तो ये हमारा टाइटल हुआ, मतलब मेन हमारा सब्जेक्ट हुआ। अब देखते हैं कि किस तरीके से इसको सेट किया जाएगा। हमने स्टार्टिंग करी 319 शांति मार्ग, नेपियर टाउन, जबलपुर, ये हमारा हुआ सेंडर एड्रेस, ठीक है। ये हमें क्वेश्चन में मिला, तो ये हमारा रहा सेंडर्स एड्रेस, राइट। कहाँ पे मिला था? हमें क्वेश्चन में मिला था, तो ये क्वेश्चन से हमने यहाँ पर सेंडर एड्रेस को राइट कर दिया। इसमें हमें अलग से कुछ एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ये हमें बिल्कुल यही मिला। देन हमने डेट राइट कर दी, ये डेट 8 नवंबर 2020 को ये टाइप किया गया था, तब का है। आप आज जिस डेट में एग्जाम देंगे वो डेट राइट कर सकते हैं। हमने एक लाइन को ड्रॉप किया, एक लाइन को ड्रॉप करके हमने डेट लिखी और डेट को देख लीजिए आप, नवंबर लिखा हुआ है यहाँ पर, 8 11 2 या ऐसा कुछ नहीं लिखा है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये 11 नहीं है, यहाँ पर नवंबर लिखा हुआ है। तो यही तरीका है डेट को राइट करने का। इस तरह से आपको डेट राइट कर देना है। देन हमने फिर एक लाइन ड्रॉप करी, इसके बाद 2 के बाद हमने कॉमा लगाया और 2 को हमने टी कैपिटल राइट किया, then O small, then comma. दा का टी कैपिटल है, एच ई स्मॉल है और एडिटर का ई कैपिटल है। तो टू देन एडिटर, ये हमारा डेजिग्नेशन हो गया, किसको लिखना है, मतलब कि रिसीवर एड्रेस।
इसका डेजिग्नेशन एडिटर और एड्रेस है the Pioneer MP Nagar zone one Bhopal. ये हमारा रिसीवर एड्रेस हो गया। इसका हमें एक नंबर मिल गया और ये हमें मिला क्वेश्चन से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमने यहाँ पर सब्जेक्ट लिया नाइसेंस ऑफ पॉलीथीन बैग, ये भी हमें क्वेश्चन में मिला। देन सैल्यूटेशन हमने यूज़ किया डियर सर, और ये लेटर रहा इस तरह से ये लेटर है, लेकिन आपको इतना बड़ा सारा लेटर राइट नहीं करना है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि लेटर किस तरह से लिखना है। पहले आपको इसका फॉर्मेट देखना है, देन इसके बाद लेटर का जो मैटर है वो आपको शॉर्ट करना है चार नंबर के लिए। ये थोड़ा सा लेंदी है तो आपके इस मैटर को नहीं देखना है, आपको अभी ये देखना है कि लेटर लिखना कैसे है, how to write letter. आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हमने thanking you, your sincerely, then हमने Arbaaz Ansari sender address write कर लिया है। नसरीन अंसारी भी राइट कर सकते हैं जो फीमेल हैं। तो बच्चों इस तरह से हमारा लेटर का फॉर्मेट हुआ। ये वो तरीका है जिससे कि आप किसी भी लेटर को राइट कर पाएंगे और letter writing में आप फुल स्कोर कर पाएंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो बच्चों वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने दोस्तों को भी चैनल के बारे में सजेस्ट कीजिएगा, उन्हें बताइएगा, उनसे भी इस चैनल को सब्सक्राइब करवाइएगा। Thanks for watching.